सब्सक्राइब कीजिए टेकी जैमीन को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है जैमीन आप देख रहे हैं टेकी जैमीन दोस्तों मैं आज बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास शाओमी का रेड़ी नोट 6 प्रो है और इसमें आपने ग्लोबल बीटा वर्जन डालके रखा है और इसे आपको स्टेबल वर्जन में कंवर्ट करना है यानिकि इसका सॉप्टर इंस्टॉल करना है तक कैसे करना चा अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब करें यह एक शाओमी का रेडवी नोट 6 प्रो है जिसमें मैंने जो वर्जन डालके रखा है वह है ग्लोबल बीटा वर्जन है आप देख सकते हैं यहां पर एक वीकली अपडेट है जिसमें दॉइक अभुगा इनन को क्या देखने को नहीं 것을 देख सकते हैं कैसे यसे डाउनोट करना है कैसे अपड़ेट करना हैं यहों मतर चाहोँंगा तो थैर से समग거 डालेट करके रखिए стало तो यहां पर देख सकते हो कि यहां पर तीन डॉट है यहां पर क्लिक करूंगा और यहां आपको दो अप्शन अल्रेडी मिल जाएगे जैसे कि आपको देख सकते हैं स्विश्ट टेबल वर्जन अगर आपके पास इसमें इंटरेट का प्रॉब्लम में तो आपको पास डाउन और जूबड करने के पहला option मिल जाता है तो यहां मैं चूज अपडेट पैकेज दो अल्रेडी डाउन करके रखा है तो आप देख सकते हो यह पासिंपल साथ क्लिक करके इसे अप्लाइ करते हो तो आप देख सेकते हैं कि यहां पर आ चुका है अब उसे क्या करना है कि आप देख सेक्टेशन 11.0.3.0 जो लाश्ट पाइप अपडेट है और ग्लोबल श्टेबल वर्जन है तो यहां पर सिंपल सा मुझे इरेज और अपडेट करना है यानि कि सारा का सारा डेटर डिलेट हो जाएका तो बात द्यान अगर तो मैंने पहले बता है कि इसका जो बैक आप है वह पहले से अलग से बंदे लिए तो मैं यहां पर या देख सकते हो कि अपडेट होने का स्टार्ट हो छुका है यहां पर डिकुर्प्टेन होने वाली है फाइल तो हैंपर आप यांपर से यहां पे मेरा डिवाइस रिस्टार हो चुका है आप देख सक्ते हो और vrn में ले जाने के लिए तैयार है अब इसे रिश्टार्ट होने में थोड़ा 15 मिनिट टाइम लगेगा अपडेट होने में तोयां पे अप कि मेरा डिवाइज रिश्टार्ट हो चुका है अपडेट भी हो चुका है अब जैसे शुरू होता है तो मैं बताऊंगा कि और एक सेटिंग है जैसे कि आपको नया को शाओमी का फोल लेता है या अपडेट करने के बाद आपको एड़ेटाइजिंग आपको रिमूव करनी है है पहले से थोड़े बहुत तो 50% आप रिमूव कर सकते हों कैसे करना है तो वह इसी में बताऊंगा कि यहां पर जैसे डिवाइज स्टार्ट होता है तो मैं बता देता हूं यहां पर यहां पर मेरा डिवाइज स्टार्ट हो चुका है आप देख सकते हो यह माई एलेवन पहले जो विकली अपडेट था ग्लोबल बीटा तो इसमें आपको एक एक एलेवन देखने को मिल जाते हैं अगर आपको यह नोटिफिकेशन आता है तो आपको क्या करना है जब भी इसमें डालना पड़िगा तो मैं यहां पर डाल देता हो लेकिन आपको यहां पर वाये ख़ॉपर करता हो हो तो यहां पर is position अधयर ज़ेकर पेले नाया फैनल देख सकते हैं आपको कुछ भी यूजर ने जालना से आपको पारशुड है वह न है तो मैं यहां अब हैक्टे तो यहां पर यह सेटिंग एंग वही में इसमें आपको cela आपको चेज्श करना है तो क्या करना है कि इसमें आपको ज़ो यूज़ एक्सपिरियन्स प्रोग्ट्राम है उसे डीसेबल कर ले source दूसरा जो option है यसे में रखना हैud जो तीसरा option है personalized information इसे भी disable कर देना है, तो अब जैसे ही disable करेंगे तो advertising 50% off हो जाएगी, बाकी कोई setting ऐसा नहीं है, कि जिसमें आपको कोई भी तरह का आपको देखने को मिलेगा, यह भी आपको जो glance for MI है, वो भी आपको disable करना है, तो उसके कारण क्या होगा कि जो advertising आपको दे यहां पर हो चुका है कि नहीं तो आपको प्रूब के साथ बता देता हूँ, तो यहां पे मेरा device on हो चुका है, आप देख सकते हो, और आपको बताते हो का यह पहले थोड़ी add आएगी, देख लिए कि यह आप यह पर यह प्रमोशन के लिए है, तो यहां पर मैं जैसे ही ज 3.0 है, और stable version है, तो आपको ऐसा ही update करना है, आपको कोई भी question हो, तो मुझे comment section में जरूर बताना है, और इसकी जो फाइल कैसे डाउनोड करने, इसका भी link आपको डिस्क्रिशन दे दुगा, वहां से जाए कि आपको कोई भी Xiaomi का phone हो, उसका ROM आप डाउनोड कर सकते हो, जै आपको क्या करना है, जो ROM है, वह आपको इंडिया वाले वर्जन के ही डाउनोड करनी है, तो ही आपको stable में आपको convert कर सकते हो, तो यह बात ध्यान रखेगा, अगर आपको कोई भी question हो, तो मुझे comment section में जरूर उता ना, फिलाल इस video में इतना ही दुस्ता आपको वीडियो पतंद है, तो like करें, share करें, comment करें, सब्सक्राइब करना मुझे भूले में ऐसी रोजी वीडियो लाता रहूंगा, धनिवाद! झाल झाल